हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम बनाते हैं बिना लहसुन और प्याज के आलू की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। इसके लिए मैंने लगभग सात से आठ आलू लिया है और इसे अच्छे से बॉईल करके हल्का मैश कर लिया है। अब हम कुछ धनिया पत्ता लेंगे, उसे भी बारीक काट लेंगे। दो से तीन तेज पत्ता लेंगे, दो से तीन हरी मिर्च को भी काट लेंगे और थोड़ा सा मैंने पचफोरन लिया है और एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे। दो टमाटर को भी मैंने बारीक काट लिया है, आप चाहे तो टमाटर प्यूरी भी ले सकते हैं। थोड़ा सा मैंने हरा मटर लिया है, आप हरा मटर की जगह चना भी ले सकते हैं। अब हम कढ़ाई को तेज आंच पर गर्म कर लेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। जब हमारा तेल पूरी तरह गर्म हो जाए तो हम आँच को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें मैंने डाला है पचफोरन, तेज पत्ता, हरी मिर्च को भी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस समय आप आँच को बिल्कुल कम रखें। अब हम इसमें दो चुटकी हींग डालेंगे और इसमें टमाटर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने टमाटर को बारीक काट लिया है, आप टमाटर की प्यूरी भी इसमें डाल सकते हैं। इसे बिल्कुल लो आंच पर हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से इसे भून लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, वन फोर्थ चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम इसमें अदरक को भी ग्रेट करके डाल देंगे। इन सब मसालों को हम बिल्कुल लो आंच पर भून लेंगे। आंच को आप तेज़ ना करें, नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा। दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर इसे भूनने के बाद अब हम इसमें मटर को डाल देंगे और मटर को भी हम तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमारा मटर भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें आलू डाल देंगे जो हमने बॉईल किया था। आप आलू को पूरा मैश ना करें, हल्का मैश करें और इसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे और अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक आलू को भी हम अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ मिक्स करके। देखिए हमारा आलू अच्छे से मिक्स हो चुका है और फ्राई भी हो चुका है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। आप इसमें लगभग एक बड़ा ग्लास पानी डाल दें। पानी डालकर हम सारे मसालों को और मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हाई कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। अब हम इसमें आधा बड़ा चम्मच रोस्टेड जीरा पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और हम इसे ढक कर तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर पकने देंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। देखिए, हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। अब हम ग्रेवी के अनुसार थोड़ा सा और इसमें नमक मिक्स कर लेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक मिक्स कर लें। आप इसे व्रत में भी बना सकते हैं सेंधा नमक डालकर। कम मसालों के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। If you like the video then like, subscribe and share. Thank you.